Stamina के लिए ऐसा क्या करूँ कि मुझे बाहर ना जाना पड़े? मैम मैं गोली, दवाई, ये डॉक्टर, वो डॉक्टर, तंग आ गया हूँ। घर पे ऐसा क्या करूँ कि मुझे स्टेमिना ऑटोमेटिकली बिल्ड हो जाए, नेचुरली बढ़ने लगे, क्या करना चाहिए? चलिए बात करते हैं। चैनल पे नए हैं जरूर सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहें। बहुत बार हमें लगता है कि हमने ना stamina बढ़ाना है, हमें अंदर से फील आता है मेरे को कोई प्रॉब्लम हो रही है यार, मैं अच्छे टाइम से नहीं परफॉर्म कर पा रहा हूँ, लेकिन यार डॉक्टर के पास जाने में या कहीं ना कहीं ट्रस्ट नहीं बन पाता, कहीं ना कहीं हम श्योर नहीं हो पाते, कहीं ना कहीं हमारी आइडेंटिटी के लिए हमें रहता है कि यार किसी को पता चलेगा। तो ऐसा क्या है जो हम घर पे ही शुरू कर सकते हैं ताकि ऑटोमेटिकली जो थोड़ा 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 घटने लगा है वो रिपेयर हो जाए। सबसे पहली चीज ध्यान रखनी है आपका खान पान। अब आप ये बोलोगे मैम ये तो आप हमेशा ही बोलते आए हो खाना पीना, लेकिन क्या? और यही क्या बताने के लिए ना मुझे अलग से चैनल बनाना पड़ा है यूट्यूब पे, Dr Neha Mehta लाइफस्टाइल। इसे जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि फूड, ईटिंग हैबिट्स, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, मैंने डिटेल में बात करी है उसके बारे में। प्लस फिर भी अगर मैं बहुत क्विक में यहाँ रिकैप दूं तो दिन का एक फ्रूट जरूर लेना है। ज्यादा कोशिश करें वाटरी फ्रूट ज्यादा ले लें, जैसे हम पाइनएप्पल की बात करते हैं, हम आ, मौसमी की बात कर रहे हैं, हम स्ट्रॉबेरी की बात करें, बेरीज तो चेरी ले लो, ब्लैकबेरी, कोई भी बेरी ले लो, सारी बेरीज बहुत अच्छी हैं, तो आप उसे इंक्लूड कर सकते हैं। दिन का एक फ्रूट रूटीन में डाल लो। ड्राई नट्स जैसे हम बोलते हैं कि मैंने पंपकिन सीड्स ले लिए हैं, मैंने आलमंड्स ले लिए हैं, ये सब भी रूटीन में आप डाल सकते हो जो कि आपके stamina को बूस्ट करता है। डेट्स की अगर मैं बात करूं तो बहुत अच्छा है, आंवला की बात करूं विटामिन सी रिच है। तो ये सब ऐसी चीजें हैं जो आप थोड़ा-थोड़ा रूटीन में भी डालेंगे तो चीजें काम करने लगेंगी, because ultimately clean eating leads to clean fitness and good stamina. दूसरे नंबर पे अगर मैं बात करूं कि मुझे चाहिए कि मैं घर पे इसे बूस्ट कर सकूं, तो कोशिश कर लीजिए कि आप एक्सरसाइज कर लो। अब इसके लिए भी ऐसा कुछ नहीं है कि जिम का आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया साल का, कोशिश करो कि छोटे-छोटे स्टेप्स ले लो, वॉक कर लो, रूटीन बाहर चले जाओ, थोड़ा सा मैं धूप का भी लेने की कोशिश करो, थोड़ा सा बाहर निकलो, एसी को स्विच ऑफ करो, अपने आप को रूटीन में एक्टिव रखो। कुछ नहीं तो at least five thousand steps is really really important अगर आप नेचुरली बूस्ट करना चाहते हो। और अच्छा कुछ करना चाहते हो, रनिंग कर लो, कार्डियो कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि धीरे धीरे आपका जो लॉस्ट stamina है थर्टी फोर्टीज में वो ऐसा लग रहा है अभी से बूढ़ा लग रहा है, अभी से नहीं कर पा रहे हो, तो उसको स्टार्ट करो। इसके अलावा आप मेडिटेट करो। बहुत बार जो मल्टीपल रीजन रहता है जिसकी वजह से हमारा stamina जा रहा है, हम बिजी रहते हैं, हम फिजिकली शायद इतना बिजी नहीं रहते लेकिन मेंटली बहुत बिजी रहते हैं, दिमाग इधर उधर रहता है, स्टाफ नहीं किया, बॉस ने ये किया, पेमेंट्स नहीं आई हैं, ये ऐसे क्यों बोल रही थी, उसने मुझे ऐसा क्यों बोला। अगर इस तरह के डाउट्स आपके दिमाग में भी बहुत ज़्यादा है और आपको लगता है मेरे को नींद आने में भी दिक्कत आती है ना, तो आज ही पकड़ लो इसे, मेडिटेट करो, अच्छे से नींद लो, चाहे दुनिया कहीं भी जाए, रात को एक पेन पेपर पे लिख के so and relax yourself. This will help to naturally boost your testosterone, naturally feel good. अब जब मैं टेस्टोस्टेरोन की बात कर रही हूँ तो ऐसे कुछ फूड्स हैं जो कि आपका टेस्टोस्टेरोन नेचुरली बढ़ाते हैं, जिनमें दवाई जैसा कुछ नहीं होता, बट कुछ नेचुरल सोर्सेज जो शुरू से ही टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करने के काम आते हैं, जिसमें मैं अश्वगंधा, शतावरी, सफ़ेद मूसली इनको ऊपर रखूंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मैंने कॉफ़ी चाय का इंटेक बहुत ज़्यादा नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा चाय या बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं तो आज के लिए तो आपको एनर्जी फील हो रही है, पर धीरे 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 ये आपका stamina कम करेगी। जो चीज़ एडिक्टिव है, be it tea, be it alcohol, smoking, anything, इन सब का कंजम्पशन धीरे धीरे रोक दीजिए। अगर आप बोल रहे हैं मैम मैं तो बहुत ही कम लेता हूँ, मैं तो जब मर्जी छोड़ दूंगा, तो भी it is advice not to take it. अगर आपको आज शक्का हो रही है ना कि मेरा stamina कहीं ना कहीं वीक हो रहा है, तो डेफिनेटली वो बढ़ जाएगा आगे। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और प्लीज इन चीजों को प्लीज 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 फॉलो करें।